इस वीडियो में ज़मीन प्लॉट की रजिस्ट्री कैंसिलेशन के बारे में कोर्ट के बहुत ही महत्वपूर्ण आदेश के बारे में जानेंगे, जिस आदेश से कई लोगों की रजिस्ट्रियाँ, ज़मीन की प्लॉट की रजिस्ट्रियाँ कैंसिल होंगी। और साथियों, इस वीडियो में आप जान, ये भी जानेंगे कि रजिस्ट्री कैंसिल कैसे होगी और विद प्रूफ जो आदेश है ये और रजिस्ट्री कैंसिलेशन की प्रक्रिया। साथियों, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि रजिस्ट्री कैंसिलेशन कौन-कौन सी रजिस्ट्री कैंसिल होगी, उसके बाद आपको विद प्रूफ के आदेश। एक चीज़ और है कि यदि आप कोई लीगल एडवाइस, कानूनी सलाह लेना चाहते ले सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। साथियों, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक रजिस्ट्री। देखिए, आपने कोई ज़मीन खरीद रहे हैं या खरीद चुके हैं तो एक चीज़ देखिए आप, यहाँ पे एक है श्री रियाजुद्दीन पुत्र श्री सत्तार खान, ठीक है। इन्होंने नरेश कुमार को एक किताब प्लॉट संख्या 28, ठीक है, खसरा संख्या 36 में बेच दिया, ठीक है भाई। फिर उन्होंने यही प्लॉट श्री रियाजुद्दीन पुत्र श्री सत्तार खान ने देवेंद्र कुमार को बेच दिया। कौन सा प्लॉट? प्लॉट नंबर 28 खसरा संख्या 3, यानी कि एक ही प्लॉट बेच दिया। अब इसमें जो लास्ट वाली रजिस्ट्री है वो कैंसिल होगी और ऐसी तमाम रजिस्ट्रियाँ बिल्कुल कैंसिल होंगी। अब मैं आपको आदेश दिखा देता हूँ इसका जो कोर्ट ने दिया है। साथियों, एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ, यदि आप उत्तर प्रदेश में कोई प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं, प्लॉट खरीद रहे हैं, कोई कृषि की ज़मीन खरीद रहे हैं, आप उसके डॉक्यूमेंट्स चेक करवाना चाहते हैं जिससे डबल रजिस्ट्री आपके साथ कोई फ्रॉड वगैरह ना हो, ठीक है, डबल रजिस्ट्री, खतौनी वगैरह, तो ये सारी चीज़ें आप चेक करवा सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब साथियों, हम कोर्ट का आदेश आपको दिखाते हैं। साथियों, अक्सर रजिस्ट्री कौन सी कैंसिल होती है? देखिए, डबल रजिस्ट्री करा दी, या मान लीजिए जो विक्रेता है उसने आपको गलत तरीके से बेच दिया, स्टे लगी है वो बेच दिया, ठीक है, या मान लीजिए वो बेच चुका है, अंश से ज़्यादा बेच दिया, तो ऐसी रजिस्ट्रियाँ कैंसिल होती हैं। अब ये देखिए कोर्ट द्वारा आदेश जो दिया गया वो आप देखिए। साथियों देखिए, यहाँ पे लिखा है, यहाँ पे आप देखिए, देखिए भास्कर आनंद बनाम इंतजार निरस्त किया जाता है। आदेश का अमल दरामद खतौनी पर इस आशय से किया जाता है कि विक्रेता द्वारा अपने अंश से अधिक विक्रय कर दिया है। देखिए यहाँ पे जो तहसीलदार, देखिए ऐसा है भाई, क्या किया विक्रेता ने, यानी कि प्रॉपर्टी डीलर ने भाई किसी व्यक्ति को जमीन बेच दी भाई, रजिस्ट्री करा दी, कब्जा भी दिला दिया, लेकिन जब दाखिल खारिज के लिए अप्लाई किया तो उन्होंने क्या किया कि भाई खतौनी पर इस, आ, ये विक्रेता द्वारा अपने अंश से अधिक विक्रय कर दिया गया, यानी कि अब उनका बच ही नहीं रहा था फिर भी विक्रय कर दिया, ठीक है। तो इसके पश्चात स्वामित्व विक्रेता विक्रय हेतु शेष ही नहीं बचता, इसलिए उन्होंने भाई दाखिल खारिज का आदेश नहीं किया।
अब इस व्यक्ति की रजिस्ट्री भी कैंसिल हो सकती है। अगर आप नहीं समझे तो मैं एक बार फिर से समझा दूँ। साथियों, आजकल आप प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं तो डबल रजिस्ट्री वाले मामले ज़्यादा आ रहे हैं। या ऐसे समझ लीजिए, मान लीजिए मैंने एक हज़ार स्क्वायर फीट ज़मीन खरीदी है, एक हज़ार स्क्वायर फीट, और मैं ग्यारह सौ स्क्वायर फीट की रजिस्ट्री कर देता हूँ, ठीक है। जब आप म्यूटेशन कराएंगे तो म्यूटेशन होगा नहीं, क्योंकि भाई मैंने ग्यारह सौ खरीदे ही नहीं, ग्यारह सौ में मेरे ऐसे ही नहीं बच रहा है भाई, इतना बच ही नहीं रहा है। तो वो इस प्रकार से आदेश दे देगा जो भी तहसीलदार रेवेन्यू न्यायालय कि भाई आपका अंश नहीं बच रहा है, इसलिए जो है रजिस्ट्री का दाखिल खारिज नहीं होगा। फिर कोई भी व्यक्ति आपकी उस रजिस्ट्री को भी कैंसिल करवा सकता है, क्योंकि जब मेरा भाई अंश ही नहीं बच रहा तो मैंने रजिस्ट्री कर कैसे दी। तो साथियों, ऐसी रजिस्ट्रियां जो डबल रजिस्ट्रियां हैं, जो अंश से अधिक रजिस्ट्रियां कर दी गई, जो स्टे होने के बावजूद भी रजिस्ट्रियां कर दी गई, जो धोखाधड़ी से रजिस्ट्रियां कर दी गई, ठीक है, या मान लीजिए कोई नॉन ट्रांसफरेबल वाली है, तो ऐसी सारी रजिस्ट्रियां जो है वो कैंसिल हो सकती हैं। तो इसलिए जब भी आप ज़मीन खरीदें तो मैंने कई वीडियो में बताया है, सभी डॉक्यूमेंट्स चेक करके ज़मीन खरीदें। और कोई भी आप सलाह लेना चाह रहे हैं, उत्तर प्रदेश से डॉक्यूमेंट्स चेक करवाना चाह रहे हैं, करवा सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। धन्यवाद।